Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. तो देखिए, आज मैं आप सभी के लिए एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ लेके आई हूँ। देखिए, उत्तराखंड राज्य में छः साल बीत जाने के बाद भी उत्तराखण्ड पुलिस की भर्ती नहीं आई है और यह भर्ती अभी और अधर में लटक चुकी है। हमारे प्रदेश के डीजीपी अशोक कुमार जी ने कहा था कि पुलिस की भर्ती प्रक्रिया फरवरी में प्रारंभ हो जाएंगी, लेकिन फरवरी से मई और मई से अगस्त दो बार बोल लिए जाने के बाद भी अभी भर्ती नहीं आई है। तो देखिए, आज भर्ती से संबंधित कुछ सूचना प्रकाशित हुई है जिसे हम आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुँच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 4.2 के यहाँ पे सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इम्पॉर्टेंट अपडेट्स pdf यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, प्रदेश में ढाई हज़ार पुलिसकर्मियों की भर्ती अधर में लटकी हुई है। पुलिस मुख्यालय फरवरी में ही रिक्त पदों को भरने का प्रस्ताव भेज चुका है, लेकिन अब तक कुल रिक्त पदों की संख्या एक हज़ार ही पहुंच पाई है, जिस कारण भर्ती प्रक्रिया शुरू नहीं हो पाई है। प्रदेश में पिछले पाँच साल से पुलिस कांस्टेबल की भर्ती नहीं हुई है। पुलिस मुख्यालय ने इसी क्रम में ढाई हज़ार पदों पर भर्ती का प्रस्ताव शासन को भेजा है। इसमें एक हज़ार पद तो पहले से ही रिक्त हैं, डेढ़ शेष डेढ़ हज़ार पद कांस्टेबल के प्रमोशन के फलस्वरूप खाली होंगे। हालांकि उक्त ढाई हज़ार पदों की गिनती सीएम पुष्कर सिंह धामी द्वारा भर्ती में भर्ती के लिए गिने गए बाईस हज़ार पदों में शामिल है। फिर भी प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ पाई है। इस बारे में गृह सचिव रंजीत सिन्हा ने बताया कि प्रस्ताव पर विचार किया जा रहा है, अंतिम निर्णय अभी नहीं हुआ है। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी भी ये भर्ती लटकी हुई है, अभी नहीं आने वाली है। ओके गाइज, आज की वीडियो में आपके लिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन लेके आई थी कि अभी भी ये पुलिस की जो भर्तियां हैं अभी भी लटकी हुई हैं। तो ओके गाइज, आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड हमारे YouTube channel study with aim को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।